यमुना नदी में दिख रहा सफेद झाग कितना जहरीला। नमस्कार, मैं हूं खुशी सक्सेना और आप देख रहे हैं ABP LIVE. बात कर रहे हैं यमुना नदी में दिख रहे सफेद झाग की। हर साल की तरह इस बार भी छठ पूजा से पहले दिल्ली की यमुना नदी में उठ रहा है सफेद जहरीला झाग, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जाहिर है कि यमुना नदी अभी तक साफ नहीं हुई है, जबकि त्यौहार करीब है। ऐसे में सवाल उठता है कि यमुना नदी में फैल रहे इस जहर का जिम्मेदार कौन है। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने इस मसले पर साफ-साफ बीजेपी को घेर दिया है और कहा कि बीजेपी शासित राज्य जैसे कि उत्तर प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान पर्यावरण के मसले पर सो रही है, लिहाजा नदी साफ नहीं हो रही है। वहीं बीजेपी नेता मनोज तिवारी यमुना की ऐसी हालत के लिए दिल्ली सरकार को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि दिल्ली की यमुना और दिल्ली की हवा इतनी जहरीली हो चुकी है कि 18 अक्टूबर को सुबह एक तरफ यमुना नदी में सफेद झाग फैला हुआ था तो दूसरी तरफ एयर क्वालिटी इंडेक्स यानी कि AQI दो सौ तिरानवे था, जो खराब श्रेणी में आता है। और ये हाल तब है जब अभी दीपावली में 10 दिनों का वक्त बचा हुआ है और ठंड की दस्तक भी नहीं हुई है। थोड़ी सी ठंड और पटाखे इस एयर क्वालिटी को आने वाले दिनों में इतना ज्यादा खराब कर देंगे कि सांस लेना भी मुश्किल हो जाएगा। हालांकि गोपाल राय का कहना है कि दिल्ली सरकार प्रदूषण कम करने के लिए लगातार काम कर रही है। जल्द ही इस बारे में एक नई योजना पर चर्चा के लिए बैठक भी की जाएगी ताकि प्रदूषण के हॉटस्पॉट की बेहतर निगरानी की जा सके। लेकिन सवाल अब भी अपनी जगह कायम है कि वायु और जल प्रदूषण से आखिर दिल्ली वासियों को राहत कब मिलेगी।